जो क्लास है, छात्रावास अधीक्षक, छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती, सहकारिता विभाग, तीनों ही जो एग्ज़ाम बहुत जल्द होने वाला है और छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर पुलिस भर्ती एसआई की क्लास चल रही है। ठीक है, महत्वपूर्ण तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान से, वहाँ से आपके एग्ज़ाम में बिल्कुल पूछे जाएंगे। जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं व्यापम पीएससी एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं सीजीपीएससी, व्यापम, महिला पर्यवेक्षक, जितने भी क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा आज आपका पीएससी, व्यापम, एसएससी सभी परीक्षाओं में कई बार रिपीट हुआ है। तो चलिए वन लाइनर क्वेश्चन पहले देख लेते हैं, उसके बाद तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइएगा, वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। जब भी मैं रिलेटेड वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। अब देरी न करते हुए पहला क्वेश्चन देखते हैं। नांदघाट किस नदी के किनारे स्थित है? तो आप सभी को मालूम होगा ये C G P S C C M O दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है, शिवनाथ नदी के किनारे स्थित है। जो नांदघाट है आपका शिवनाथ नदी। हसदेव नदी के किनारे कौन सा जिला है? तो आप सबों को मालूम होगा, ये महिला पर्यवेक्षक में पूछा गया था दो हज़ार नौ में, कोरबा। ठीक है, हसदेव नदी आपको कोरबा नदी के किनारे या यानी कि जिला में स्थित है। उसी प्रकार ताला गांव किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो आप सभी जानते होंगे जो ताला गांव नदी है आपका मनियारी नदी के किनारे बसा हुआ है। रायपुर नदी, उसी प्रकार खारून नदी आएगा। रायपुर के प्रसिद्ध मेला किस नदी के तट पर लगता है? तो आप सभी को मालूम है रायपुर यानी कि खारून नदी के तट पर लगता है। ये आपके हॉस्टल वार्डन में पूछा गया था, देख सकते हैं आप। जैसे कि अगर जो लोग हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं या एसआई भर्ती की तैयारी कर रहे हैं मेंस का, या फिर आने वाली भर्ती सहकारिता विभाग की तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। जैसे कि आप देखिए, ये आपके हॉस्टल वार्डन दो हज़ार चौदह में पूछा गया है कि रायपुर का जो प्रसिद्ध मेला है कौन से नदी के किनारे पर लगता है? तो आप सभी को मालूम होगा खारून नदी। तो रायपुर के आसपास कौन सा नदी है? खारून नदी है, है ना। चलिए अब देखेंगे जो हसदेव नदी, ये भी आपके व्यापम और आर आई, आर आई का मतलब होता है रिवेन्यू इंस्पेक्टर। ये भी C G P S C, C G Vyapam जितने भी क्वेश्चन लेकर आया हूँ व्यापम पीएससी में पूछा गया है। ठीक है, वीडियो को लास्ट देखकर जरूर जाइएगा, क्या पता ऐसे एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो देखिए हसदेव यानी कि कौन सा है? चांपा। उसी प्रकार जगदलपुर किस नदी के किनारे है? इंद्रावती नदी के किनारे। शिवनाथ नदी के किनारे स्थित शहर है आपको दुर्ग और राजनांदगांव। ठीक है, चलिए अब देखेंगे यहाँ पर देखिए जितने भी क्वेश्चन लेकर आया हूँ व्यापम और पीएससी में पूछा गया है। ठीक है, छत्तीसगढ़ का एकमात्र राजकीय जलमार्ग किस नदी पर है? तो आप सभी को मालूम है सबरी नदी। ठीक है, कौन सा है? ये भी आपके व्यापम पीएससी में पूछा गया है। कलमा बांध ये अक्सर एग्जाम में पूछता रहता है। कलमा बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो ये महानदी पर। छत्तीसगढ़ व्यापम 2017 में रिपीट हुआ है। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ में स्थित गंगरेल बांध आप सभी को मालूम होगा, अन्य नाम क्या है? रविशंकर जलाशय, यानी कि आपके व्यापम 2017 में पूछा गया है, है ना। अब देखिए जो छत्तीसगढ़ में कौन सा बांध मिट्टी से बना है? तो आप सभी को मालूम है खरखरा बांध जो है आपका मिट्टी से बना है। फूड इंस्पेक्टर 2008 में पूछा गया है। मैं इसीलिए बार बार कह रहा हूँ कि जितने भी एग्जाम में आते हैं वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ, एक बार पढ़ लीजिएगा। ठीक है, खरखरा क्या आएगा? खरखरा बांध। एक बार देखिए छत्तीसगढ़ में कौन सा बांध है जो मिट्टी से बना है? हमेशा याद में दिमाग में रखना, अगर मिट्टी से बना है मतलब खरखरा। ठीक है, छत्तीसगढ़ का सबसे कम सिंचित जिला, यानी कि सबसे कम जो सिंचित जिला है छत्तीसगढ़ में नारायणपुर है। कौन सा है? नारायणपुर। ये आपको 19 में पूछा गया है। हाँ, मैं वही बात कर रहा हूँ जो एग्ज़ाम में आता है, है ना। अगर देखिए, अगर आप लोग एसआई की तैयारी कर रहे हैं मेंस का, तो डेली क्लास चल रहा है और हमारे चैनल पर 18 मार्च से न्यू बैच प्रारंभ किया गया है। ADO, hostel warden, SI भर्ती और अभी आने वाला है सहकारिता विभाग, उसके लिए। ठीक है, तो देखिए निम्न में से कौन सा बांध छत्तीसगढ़ के सबसे पुराना बांध है? तो आप सभी को मालूम होगा, हमेशा पढ़ते रहते हैं सामान्य ज्ञान, तो आपका रुद्री बांध है। ठीक है, जिन लोगों को पता नहीं है डेली क्लास करते रहिएगा। खूंटाघाट बांध ये एग्जाम में इतना ही पूछा जाता है कि देखिए कौन सा निर्मित है, तो खारंग है ना। और किस नदी पर मिनी माता परियोजना, आप सभी को मालूम है मिनी माता परियोजना हसदेव है ना, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और छत्तीसगढ़ के सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? बांगो बांध। कौन सा है? बांगो बांध। ये भी आपके CGPSC 2018 में पूछा गया है। मैं वही क्वेश्चन लेकर आता हूँ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब देखें यहाँ पर छत्तीसगढ़ के किस जिला में हसदेव बराज, तो आप सभी को मालूम है कोरबा। ये आपका पीडीए और CGPSC और व्यापम और पटवारी में पूछा गया है। रिहंद नदी किस नदी की सहायक नदी है? सोन नदी। जो रिहंद नदी है आपका सोन नदी के किनारे स्थित है, उसकी सहायक नदी। ये व्यापम में, लेखापाल में और 2017 में पूछा है। ठीक है, तो चलिए अब हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो आप सभी को मालूम होगा छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी नदी महानदी है, जो आठ सौ जो आठ सौ अंठावन किलोमीटर, जबकि छत्तीसगढ़ में कितना, छत्तीसगढ़ में कितना बहती है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी नदी महानदी है, तो छत्तीसगढ़ का जो महानदी उसकी लंबाई कितना किलोमीटर है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। CGPSC दो हज़ार सोलह ये तेरह में पूछा गया है, ठीक है। अब देखेंगे इसके बाद है ये आपका कौन सा है, देखिए आभनेर, ये आपका मुस्का और पिपरिया नदियों का संगम पर स्थित है, ये आपका आ जाएगा खैरागढ़, ठीक है। चलिए आप तीसरा का कमेंट करके बताइएगा क्या आएगा, जल्दी से बताइए कमेंट करके। इंद्रावती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है, कमेंट करके फटाक से बताइएगा इसका आंसर आप लोग जल्दी से कमेंट करें। इंद्रावती नदी का उद्गम स्थल बिल्कुल सही है कालाहांडी उड़ीसा में। इंद्रावती जो आपका है ना उड़ीसा में है। चलिए इसका भी आप लोग आंसर कमेंट करके बताइएगा क्या आएगा, जल्दी से कमेंट करें। दुधवा जलाशय का निर्माण किस नदी पर किया गया है, तो इसका आंसर बिल्कुल सही दिया है दुधवा जलाशय का आंसर। कितने लोगों का आंसर सी आया है, बिल्कुल सही है महानदी। दुधवा जो जलाशय है आपका निर्माण महानदी पर हुआ है। चलिए इसका बताइए महानदी की किनारे के सहायक नदी कौन सी है, महानदी। और ये आप बताइएगा मनियारी नदी किसकी सहायक नदी है, मनियारी नदी जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। शिवनाथ, मांड, महानदी या हसदेव, क्या आएगा कमेंट करके फटाक से बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। मनियारी नदी किसकी सहायक नदी है। जो लोग तैयारी कर रहे हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो बने रहिएगा वीडियो पर, कहीं जाइएगा मत, ऐसे ही आपके एग्जाम में रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो मनियारी नदी किसकी सहायक नदी है, जो मनियारी नदी है आपका बिल्कुल सही आंसर है शिवनाथ नदी। आप बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तांदुला नदी का उद्गम बिल्कुल सही है आंसर ए कांकेर जिला। इसका है आपका सातवां छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा सिहावा पर्वत बिल्कुल सही है। इसके बाद रायपुरी यानी कि राजपुरी प्रपात किस जिले में स्थित है, ये बिल्कुल सही है, आपका आंसर जशपुर होगा। चित्रकूट प्रपात बस्तर जिले में कौन से नदी पर स्थित है, तो कौन सा नदी पर स्थित है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। Answer A, answer B, answer C या आंसर डी, कमेंट करके बताएं। इसका आंसर ए होगा, ठीक है। आप बताइए छत्तीसगढ़ राज्य में कौन सी नदी रायपुर, जांजगीर चांपा जिला की सीमा को निर्धारित करती है, तो आपका ए होगा महानदी, आंसर ए।
इसका आंसर बताइएगा कि निम्न स्थानों में कौन सा क्रम दक्षिण से उत्तर की ओर महानदी के समीपवर्ती क्षेत्र में स्थित है। 2015 में पूछा गया, दक्षिण से उत्तर। देखिए ये इधर नीचे दक्षिण हो गया और ये आपका उत्तर हो गया, ठीक है। तो वहाँ समीपवर्ती, जो इसका समीपवर्ती है वो उसमें स्थित क्षेत्र कौन कौन सा है, तो इसका आंसर आपका बी होगा, राजिम, सिरपुर, पलारी और शिवरीनारायण, ठीक है। चलिए इसका आप लोग कमेंट देखिए। छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी नदी के बारे में बात करें तो ये आपका शिवनाथ नदी है, 290 किलोमीटर। कितना? 290 किलोमीटर, ठीक है। सूखा किस नदी की सहायक नदी है? तो आप सभी को मालूम होगा सूखा किसकी सहायक नदी है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। जो सूखा नदी है आप सभी को मालूम होगा महानदी की सहायक नदी है, महानदी, सूखा नदी, ठीक है। राज्य का सबसे चौड़ा एवं सर्वाधिक जलप्रपात एकमात्र कौन सा है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। इतना सरल आंसर आप लोग कमेंट करके बताएं क्या होगा। राज्य का सबसे चौड़ा एवं सर्वाधिक जलप्रपात, बिल्कुल सही है, जितने लोगों का आंसर ए आ रहा है, चित्रकूट जलप्रपात जो कि सर्वाधिक जलप्रपात। हाँ, पानी डोंगरी पहाड़ियों में कौन सी नदी महानदी से मिलती है? जो पानी डोंगरी है, जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखिए जो पानी डोंगरी पहाड़ी में कौन सी नदी मिलती है? पानी डोंगरी आप सभी को मालूम होगा, तेल नदी और पैरी नदी, ठीक है। जो तेल नदी है और पैरी नदी आपका महानदी में मिलती है, तो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी यानी कि दोनों ही होगा, ठीक है। मध्य महानदी बेसिन महानदी किसकी सहायक नदी का जल संग्रहण क्षेत्र है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। देखिए मध्य महानदी बेसिन और ये नदी का जो जल संग्रहण है आपका होगा शिवनाथ, ठीक है। अब चलिए इसका बताइएगा क्या होगा। छत्तीसगढ़ राज्य में ओडिशा के मध्य जल बंटवारे को लेकर किस नदी पर विवाद चल रहा था? कौन सी नदी है? देखिए यहाँ पर फिर से एक बार, ये जो छत्तीसगढ़ राज्य है वहाँ ओडिशा के मध्य में यानी कि बीच में जो जल बंटवारे को लेकर नदी पर जो विवाद चल रहा था, कौन सा है? सबरी नदी या इंद्रावती नदी या कौन सी नदी? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या होगा। हमेशा देखिए उड़ीसा, अब याद रखिएगा उड़ीसा आपका इंद्रावती नदी ही आएगा, क्योंकि देखिए उसी पर ही विवाद चल रहा था, ठीक है। केंदई जलप्रपात किस जिले में स्थित है? जो केंदई जलप्रपात है आपका आ जाएगा आंसर कोरबा, ठीक है, आंसर ए। कितने लोगों को आंसर पता था कमेंट करके बताएं, आंसर ए होगा।
अब देखेंगे नेक्स्ट है तीरथगढ़ का गुरु जलप्रपात कौन सा कहलाता है। तीरथगढ़ आप सभी को मालूम होगा, तीरथगढ़ का है ये तीरथगढ़ का, हाँ आंसर आप कमेंट करते जाइएगा कितने लोगों का आंसर आ रहा है। तीरथगढ़ का गुरु जलप्रपात ये आपका हो जाएगा, नहीं नहीं बी नहीं होगा ना, बी गलत है, सी होगा। जितने लोगों का आंसर सी आया है महादेव घूमड़, ये बिल्कुल आंसर सही है। ठीक है, कितने लोगों का आया है कमेंट करके बताएं। तीरथगढ़ का गुरु जलप्रपात महादेव आएगा। बस्तर संभाग को दो भागों में विभक्त करने वाली नदी कौन सी? एग्जाम में है ही बाहर पूछा था। देखिए हमेशा आप याद रखना, जो बस्तर में जो संभाग होता है, दो संभाग, कितना? दो, तो विभक्त करने वाली कौन सी, यानी कि अलग अलग है ना, कौन सी नदी है? इंद्रावती नदी। हमेशा याद रखना जो इंद्रावती है पूरा अलग कर देती है, अलग अलग। ठीक है, चित्रकूट जलप्रपात की प्रसिद्धि का मुख्य कारण क्या है? तो चित्रकूट जलप्रपात का सबसे अच्छा कारण देखिए, चित्रकूट जलप्रपात के बारे में आपको मालूम होगा चौड़ा जलप्रपात होता है। तो कहाँ है आपका आंसर यही निकल गया, सर्वाधिक चौड़ाई। ये मुख्य कारण क्या है चित्रकूट जलप्रपात के? चौड़ा है ना जलप्रपात, ना कि लंबाई है, चौड़ा है, बहुत ज़्यादा चौड़ा है इसका लंबाई। ठीक है, ये आप इसको छोड़ दीजिएगा, ये नहीं पूछा है एग्जाम में। ये वाला देखिएगा, ये वाला क्या आएगा फटाक से कमेंट करके बताएं इसका आंसर क्या होगा। 2016 में पूछा गया है। कोंडा गांव किस नदी के तट पर स्थित है? CGPSC 2016 में भी पूछा गया है। कोंडा गांव किस नदी के तट पर स्थित है? आंसर सी, नारंगी नदी। जो कोंडा गांव होता है आपका नारंगी नदी पर स्थित है। ठीक है, इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए फटाक से। कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है तथा पश्चिम में ही बहती है? देखिए पश्चिम में हमेशा कौन सी नदी बहती है, ये याद रखिएगा एग्जाम में, तो आपका आंसर ऑटोमेटिक बन जाएगा। कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जो है आपका अमरकंटक से निकलती है। और पूछा क्या गया, पश्चिम में ही बहती है, पश्चिम की तरफ से ही बहती है। कौन सी नदी? नर्मदा नदी। ठीक है, कौन सी है? नर्मदा। तो खंभात की खाड़ी से गुजरात में गिरती है, वो भी कौन सी है? नर्मदा नदी। गुजरात में ही जाती है ना, है गुजरात में। देखिए अमरकंटक से निकलती है आपका नर्मदा नदी,
रुपए तक कापिल दे दो।
पश्चिम की ओर बहती है, आपका हो जाएगा नर्मदा।
अमृतधारा जलप्रपात किस नदी पर बनता है? तो आप सभी को मालूम होगा अमृतधारा जो जलप्रपात है आपका हसदेव नदी पर बनता है, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अब देखिए पानाबरस की पहाड़ी, 26 का हमका आंसर होगा सी, कौन सा होगा? सी, शिवनाथ नदी। पानाबरस हो गया ना। महानदी किसकी सहायक नदी? जल्दी से बताइएगा महानदी किसकी सहायक नदी है? महानदी जो आपका सबरी नदी की सहायक नदी है, ठीक है। प्राचीन समय में चित्रपल्ला के नाम से जाने वाली नदी है, आपके एग्जाम में अभी हाल ही में पूछा गया था। प्राचीन समय में चित्रपल्ला के नाम से जाने वाली नदी कौन सी है? शिवनाथ नदी, इंद्रावती नदी, महानदी या हसदेव नदी? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या है। चित्रपल्ला, चित्रपल्ला पूछा गया ना प्राचीन समय में, सबसे पुराना समय में जो चित्रपल्ला के नाम से जानी जाती है कौन सी नदी है? कमेंट करके बताइएगा। अब इसका आंसर जितने लोगों को पता नहीं है वो मतलब पढ़ाई नहीं करते, मतलब सिलेक्शन लेना नहीं चाहते, ठीक है। और जितने लोग सिलेक्शन लेना चाहते हैं, चाहे एसआई भर्ती हो, मेंस हो, है ना, चाहे आप हॉस्टल वार्डन हो, एडीओ हो या फिर सहकारिता विभाग, अगर आप लोग की तैयारी अच्छी है तो कमेंट करके बताइएगा, और नहीं चल रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो को एंड कर सकते हो, ठीक है। चलिए स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो बने रहिएगा, वीडियो को सब्सक्राइब करके जाइएगा, लाइक करके जाइएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बिल्कुल सही है। कितने लोगों का आंसर आया है? बिल्कुल सही है, महानदी। जितने लोगों का आंसर आपका सी आया है, यानी कि कितने लोगों का 90% लोगों का आंसर सी आया है, महानदी, जो चित्रपल्ला के नाम से जाना जाता है। और जितने लोगों का आंसर बी आया है बिल्कुल गलत है, ठीक है, बिल्कुल गलत है, मतलब आप लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हो, बी जो लगा रहे हो आंसर, और जो सी लगाया है महानदी बिल्कुल सही है, वो लोग अच्छे पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। इसका आंसर आप बताइएगा फटाक से, ये रेत सोने के कण कहाँ पाए जाते हैं? अब इतना सरल क्वेश्चन कहाँ पूछेगा भाई, हैं इतना क्वेश्चन, किस नदी के रेत में सोने के कण पाए जाते हैं? जो रेत है, जो सोने का, हमेशा याद रखना, रेत में जो सोने के कण पाए जाते हैं आपका ईब नदी। कितने लोगों का आंसर आया है बिल्कुल सही है, जितने लोगों का आंसर आ रहा है भी बिल्कुल सही है, है ना। कमेंट करें, मूर्ख ना बने अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो, है ना, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब आप सभी के लिए क्वेश्चन है कि बैलाडीला की पहाड़ी यानी कि दंतेवाड़ा से निकलने वाली नदी कौन सी है? कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या आएगा फटाक से। बैलाडीला पहाड़ी यानी कि दंतेवाड़ा से निकलने वाली नदी कौन सी है? सबरी नदी। बिल्कुल आंसर डी आया है, सबरी नदी। कितने लोगों का आंसर डी आया है? सबरी नदी, बिल्कुल सही है। बैलाडीला पहाड़ी दंतेवाड़ा से निकलने वाली नदी है, ठीक है। अब आप सभी के लिए क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या आएगा। तीस सेकंड का आपको समय दिया जा रहा है। हीराकुंड बांध किस नदी पर है? शिवनाथ, इंद्रावती या महानदी या सोन नदी? अगर इसका आंसर आप लोग गलत देते हैं मतलब आप लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, ठीक है। मैं डायरेक्टली बोल रहा हूँ, आप लोग पढ़ाई नहीं करते, इसका आंसर आपको मालूम नहीं होगा। तो अगर आपको आंसर मालूम है तो फटाक से कमेंट करके बताइएगा क्या आएगा। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? शिवनाथ, इंद्रावती, महानदी या सोन नदी? कमेंट करके बताइएगा फटाक से।
आज के लिए इतना ही। टोटल हम तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख चुके हैं। उसके प्लस आपका फ़ायदा है, बेनिफिट है कि वन लाइनर क्वेश्चन देखें जो आपकी पीएससी और CG VYAPAM में पूछे जाते हैं। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग HOSTEL WARDEN की तैयारी कर रहे हैं या एडीओ की तैयारी कर रहे हैं या एसआई भर्ती की तैयारी कर रहे हैं या आने वाले एग्ज़ाम सहकारिता विभाग की तैयारी करना चाहते हैं। तो बने रहिएगा वीडियो पर, सब्सक्राइब करके जाइएगा डेली क्लास करने के लिए, ऐसे क्वेश्चन देखने के लिए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, ओके। चलिए कमेंट करके आप लोग बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। हीराकुंड बांध बिल्कुल सही है, जितने लोगों का आंसर आ रहा है, ठीक है। Thank you.